आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ how to fix try again later on problem Instagram. अगर आपके भी Instagram में यही प्रॉब्लम आ रही है, how to fix try again later, how to fix try again later, यहाँ पे सही बता रहा हूँ आपको, दो से तीन सेटिंग ऐसी बता देने वाला हूँ जो आप करेंगे तो हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाने वाली। क्या वो सेटिंग है, आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। पॉइंट नंबर वन, सबसे बड़ी बात है कि आपको सबसे पहले क्या करना है। पहली सेटिंग, दूसरी सेटिंग बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। सबसे इजी सेटिंग क्या है, उसके लिए मैं क्या करना है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। ध्यान दीजिएगा, जैसे आप प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, सर्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है, Instagram सर्च कर लेना है। देखिए सबसे बड़ी गलती यहीं पे लोग करते हैं, how to fix try again later की प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपडेट कर लेना है, ठीक। अगर आपका अपडेट नहीं है तो इसको अपडेट करो मेरे भाई पहले। अगर अपडेट नहीं करोगे तो ये प्रॉब्लम आपकी आती रहेगी और बनी रहेगी, ठीक है। अब यहाँ पे चलिए मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। अब अगर आपने अपडेट भी कर लिया है तब भी अगर आपकी प्रॉब्लम वहीं की वहीं बनी हुई है, नहीं सॉल्व हो रही है, तो उसके लिए हमें क्या करना है वो भी हम समझेंगे। उसके लिए हमें क्या करना होगा, इसको होते देते हैं इंस्टॉल हो जाने देते हैं Instagram को, ठीक। उसके बाद दूसरी सेटिंग पे चलेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे Instagram पे क्लिक करके रखना होगा। जैसे आप क्लिक करके रखेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा ऐप इन्फो का, क्लियर। ऐप इन्फो पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे मेरे भाई, ध्यान दीजिएगा जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ उसको आप गौर कीजिए, गौर से फरमाइए, गौर से देखिए। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं डाटा यूजेस, स्टोरेज यूजेस। तो आपको क्या करना है, डाटा यूजेस पे क्लिक करना है और यहाँ से नीचे आकर के देख सकते हैं यहाँ पे टोटल कितना डाटा लग रहा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। बैक करेंगे, स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे और क्लियर कैच पे क्लिक करेंगे। फिर से मैं बता रहा हूँ, क्लियर डाटा पे क्लिक करना है और क्लियर कैच पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अपडेट कर लिया, क्लियर डाटा पे क्लिक कर दिया, क्लियर कैच पे क्लिक कर दिया। उसके बाद उसके बाद आपको क्या करना है, अपने Instagram को ओपन करना है और ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। बस यही दो सेटिंग करनी है, अपडेट या तो ये सेटिंग, हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होनी ही होनी है और हो भी जाएगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके।